हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल DeepsEducation पर। मेरा नाम NISHU है और इस चैनल पर मैं आपको प्रोवाइड कराती हूँ एसएससी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो, ठीक है। अभी हमारी सीरीज चल रही थी ssc chsl से आपको जो पोस्ट मिलती है एलडीसी की डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में आपको मिलती है और जो डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस है आपसे पूछी जाएगी कब, डीवी के टाइम पर। तो आपको कौन सा डिपार्टमेंट है वो प्रीफर करना है, तो इस चीज़ के लिए आपको सारे डिपार्टमेंट्स के बारे में जानना ज़रूरी है। तो मैं इसीलिए आपको एक एक करके सारे डिपार्टमेंट्स के बारे में बता रही थी। कुछ वीडियोज मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एलडीसी का जॉब प्रोफाइल क्या रहेगा एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट यानी कि ईडी में, ठीक है। तो सबसे पहले जो एनफोर्स जो ईडी है अपना, वो आता है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर है, ठीक है। तो इसका जो काम क्या हो गया, सबसे पहले आपको जैसे पता है ईडी क्या करती है, इन्वेस्टिगेशन का काम करती है, किससे रिलेटेड मैटर में, फाइनेंस से रिलेटेड मैटर में, ठीक है। तो एलडीसी का जैसे जॉब प्रोफाइल नॉर्मली सबका रहता है फाइलिंग, नोटिंग और ड्राफ्टिंग का। तो यहाँ पर आपको फाइलिंग, नोटिंग, ड्राफ्टिंग इसी से रिलेटेड करनी पड़ेगी, यानी कि किसी भी फाइनेंस से रिलेटेड जो भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है उससे रिलेटेड फाइलें आपके पास आएंगी। इसके अलावा डिस-, डिस्पैचिंग का काम आपका रहेगा, ठीक है। टोटली डेस्क वर्क है, कोई फील्ड वर्क आपका नहीं होगा। और आपका जो ऑफिस टाइमिंग है वो रहेगा nine thirty to six, five days आपका वर्किंग रहेगा। वर्कलोड की बात करें तो बहुत, बहुत ज़्यादा होता नहीं है, आप दिन में चार पाँच घंटे काम करो, बाकी आपको आप अपना पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। आप पढ़ाई कर सकते हो। उसके अलावा सैटरडे संडे आपका पूरा मिल रहा है आपको पढ़ाई करने के लिए। तो आगे आप S S C, C G L, U P S C या फिर पी सी एस जो भी तैयारी करना चाहते हो आराम से कर सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं जॉब लोकेशन की। तो जॉब लोकेशन इसके ऑल इंडिया में कुछ ऑफिसेज हैं अठारह से बीस, वहाँ आपकी कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है, ठीक है। हेडक्वार्टर है इसका दिल्ली में है। और अगर प्रमोशंस की बात करें तो प्रमोशन अगर आप कोई डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं देते हो तो आप आठ से नौ साल बाद एलडीसी से यूडीसी बन जाओगे, यानी कि उन्नीस सौ ग्रेड पे से चौबीस सौ ग्रेड पे, ठीक है। उसके जब आप यूडीसी बन जाते हो उसके दस साल बाद आप बनोगे असिस्टेंट, जो कि बयालीस सौ ग्रेड पे होता है। यानी कि प्रमोशन बहुत स्लो है देखा जाए तो, क्योंकि अठारह साल में जाकर आप बयालीस सौ ग्रेड पे पे पहुंच पाओगे। उसके बाद भी प्रमोशन है फिर बहुत रेयर होते हैं, लगता नहीं है कि हाँ हो जाएगा, क्योंकि अठारह साल बहुत लंबा पीरियड हो जाता है। उसके बाद ऑफिसर लेवल की पोस्ट के लिए आपको जल्दी प्रमोट नहीं किया जाएगा रेगुलर सर्विस के बेसिस पे, ठीक है।
दूसरी बात है डिपार्टमेंटल एग्जाम, तो आप डिपार्टमेंटल एग्जाम दे सकते हो एलडीसी से यूडीसी बनने के लिए, जब आप एलडीसी पर पाँच साल अपने पूरे कर लेते हो। आप पाँच साल की जब आपकी रेगुलर सर्विस हो जाएगी तो आप एलिजिबल हो जाते हो डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए। फिर यूडीसी से नौ साल बाद, यानी कि डिपार्टमेंटल एग्जाम भी आप यूडीसी से नौ साल बाद ही दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप असिस्टेंट नहीं, असिस्टेंट एनफोर्समेंट ऑफिसर बनोगे, जो कि छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब होती है और ये पोस्ट आपको SSC सीजीएल के थ्रू डायरेक्टली मिल जाती है। ठीक है, अगर आप SSC सीजीएल क्लियर करोगे तो डायरेक्टली ही आप एईओ बन जाओगे, असिस्टेंट एनफोर्समेंट ऑफिसर। उसके तीन साल बाद, इसके लिए कोई फिर एग्जाम नहीं देना आपको, तीन साल बाद आपकी रेगुलर सर्विस होती है तो आप बन जाओगे एनफोर्समेंट ऑफिसर यानी कि ईओ। ठीक है, तो ये रहा आपका प्रमोशंस का। बात करें ट्रांसफ़र की, तो जो भी ऑफिसेज हैं आपका कहीं भी ट्रांसफ़र हो सकता है, उस कम से कम तीन साल तो आपको एक जगह करने ही होंगे। उसके बाद आपका स्पाउस ग्राउंड है, मेडिकल ग्राउंड है या फिर कोई और बेसिस पे भी आप अपना ट्रांसफ़र है वो ले सकते हैं, लेकिन ट्रांसफ़र इतना ईजी होता नहीं है। ठीक है, बात करें सैलरी की, तो सैलरी एक्स सिटी का देखेंगे अपन तो छत्तीस हज़ार जो है आपका ग्रॉस सैलरी बनेगा और जो बत्तीस तैंतीस हज़ार के आसपास आपकी इन हैंड, यानी मैं आपको लगभग लगभग बता रही हूँ, एग्जैक्ट फिगर नहीं है। तो ये आपकी सैलरी का हो गया। इसके बाद आपका डाउट है अगर ज्वाइनिंग के बाद, जब आपका रिजल्ट आ जाता है ज्वाइनिंग के टाइम पर आपका अटेस्टेशन फॉर्म आपसे भरवाया जाता है, मेडिकल आपका होता है, तो ये सब कैसे होते हैं, अटेस्टेशन फॉर्म के बेसिस पे आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है, ये सारी चीज़ें कैसे होती हैं, इन सब के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अगर आप जानना चाहते हो तो मेरी पिछली वीडियोज में जाकर देख सकते हो, मेरी प्लेलिस्ट में सारी वीडियोज है वो अवेलेबल है। अगर आपका कोई और भी डाउट है तो हमें बताएं, हमारे Facebook channel, Instagram channel, Telegram channel, इनकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहां आप हमें मैसेज कर सकते हैं या फिर हमें कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। जो भी डाउट होगा हम कहीं से भी खुद के लेवल पे या फिर अपने जो भी है आसपास से कहीं से भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे और आपको ज़रूर प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है दोस्तों, अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है आपको तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल DeepsEducation के साथ जुड़े रहें। ठीक है, thank you.